नमस्कार, जय श्री कृष्ण, मैं Jaya Gupta. इस वीडियो में मैं दशा माता की एक और कथा लेकर आई हूँ। दशा माता के व्रत को होली दशे का व्रत भी कहा जाता है। यह व्रत होली के दसवें दिन आता है, होली के बाद। इस यह व्रत चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की दशमी को मन किया जाता है। इस व्रत में महिलाएं स्नान आदि करके, सिर धोकर स्नान आदि करके, इसके बाद ज्वारों की, पीपल की और दशा माता की पूजा करती है, कथा कहती है, कहानी सुनती है और फिर उसके बाद खाना खाती है। कई जगहों पर महिलाएं इस दिन एक टाइम अलूना खाना खाती है और कई जगहों पर नमक के साथ एक टाइम खाना खाती है। इस व्रत में कच्चे सूत का एक डो, डोरा बनाया जाता है, जिसमें कच्चे सूत के दस तार लिए जाते हैं और उनमें दस गठाने लगाई जाती है और इस तरह से होली दस्से का डोरा तैयार किया जाता है। आइए देखें दशा माता की कथा। एक राजा था, उसकी बड़ी रानी थी, उसके कोई संतान नहीं हुई, तो राजा ने संतान प्राप्ति के लिए एक और शादी की। इस तरह से उसकी दो रानियां हो गई थी। छोटी रानी से राजा के एक पुत्र प्राप्त हुआ। तो राजा को पुत्र छोटी रानी ने दिया था, तो राजा छोटी रानी को और उस राजकुमार को बहुत प्यार करता था, क्योंकि राजकुमार तो उसके राज्य का उत्तराधिकारी था, तो राजा इसलिए राजकुमार को बहुत प्यार करता था, इकलौती संतान भी था। और छोटी रानी के कारण चूंकि राजा को अपना उत्तराधिकारी मिला था, तो राजा छोटी रानी को भी खूब प्यार करता था। तो इस कारण से बड़ी रानी छोटी रानी से और उस राजकुमार से खूब चिढ़ती थी। उनका ऐसा मन होता था, क्योंकि उनका मान सम्मान खत्म हो गया था, राजा उनकी तरफ ध्यान नहीं देते थे, तो उनको ऐसा लगता था कि यदि ये राजकुमार नहीं रहे तो राजा वापस से मेरी तरफ ऐसे ही ध्यान देंगे। तो बड़ी रानी की इच्छा ऐसी होती थी कि कुछ भी हो जाए मैं इस राजकुमार की जान ले लूं, ये राजकुमार नहीं रहे मेरी लाइफ में, यानी मेरी जिंदगी में, तो मेरे सब सुख वापस आ जाए, ऐसा सोचती रहती थी राजकुमार वो बड़ी रानी जी। अब वो क्या होता था, राजकुमार बड़ी रानी के चौक में ही खेलता था। तो एक दिन जब राजकुमार खेलते खेलते बड़ी रानी के चौक में गया, तो रानी जी ने क्या किया, उसने एक पहले से ही सपेरा से सांप मंगवा रखा था, काला जहरीला सांप। तो उसने वो सांप राजकुमार के गले में डलवा दिया। अब राजकुमार के गले में सांप डालने के बाद बड़ी रानी ने तो सोचा कि सांप को फुफकारेगा तो ये राजकुमार यहीं का यहीं उसके जहर से मर जाएगा। पर चूंकि छोटी रानी दशा माता का व्रत करती थी और ये जो पुत्र मिला था राज राजकुमार, ये छोटी रानी को दशा माता के आशीर्वाद से ही प्राप्त हुआ था। तो दशा माता उस पुत्र के ऊपर अपनी विशेष कृपा रखती थी, उसका ध्यान रखती थी। तो दशा माता ने क्या किया, जैसे ही बड़ी रानी ने उसके गले में सांप पहुंचाया तो उसने सांप को राजा, राजकुमार के गले में से उतरा दिया, यानी राजकुमार के गले में से सांप को बिना कोई फुफकार मारे उसको कोई नुकसान पहुंचाए और चले गया। अब बड़ी रानी ने देखा कि सांप ने इसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया तो बड़ी रानी और गुस्सा होने लगी। तो उसने कहा कि अब मैं आपकी बार खुद ही जहर देती हूँ इसको। तो बड़ी रानी ने क्या किया कि लड्डू बनाए। राजकुमार जब दूसरे दिन खेलने आया तो उसने खेलते खेलते थक गया तो जैसे ही सुस्ताने के लिए बैठा तो रा, रानी बड़ी रानी आई उन्होंने दासी के हाथ लड्डू मंगवाए और उससे कहा कि ले बेटा लड्डू खा ले। और उसने तो क्या करा उन लड्डुओं में जहर मिला दिया। अब राजकुमार जैसे ही लड्डू खाने लगा बड़ी रानी तो चले गई और इतने में दशा माता एक दासी का रूप धारण करके आई तो राजकुमार जैसे ही लड्डू खाने लगा तो उन्होंने राजकुमार के हाथ से लड्डू छीन लिया और फेंक दिया उन लड्डुओं को। रानी जी को नहीं दिखे ऐसे। तो बड़ी रानी ने सोचा, दूसरे दिन देखा तो राजकुमार तो फिर खेल रहा है। तो उनको खूब गुस्सा आया और खूब क्रोधित हुई वो कि मेरी ये ये वार भी मेरा खाली चले गया। अब उनको लगा कि कैसे भी करके मेरे को तो अब इसको मारना ही मारना है राजकुमार को। तो फिर अगले दिन जब राजकुमार आया तो बड़ी रानी ने सोचा कि अब की बार तो मैं ही इसका काम तमाम कर दूं। तो राजकुमार जब आंगन में खेल रहा था तो वहीं महल के आंगन में ही कुआं भी था एक। तो बड़ी रानी ने आंगन में खेलते खेलते राजकुमार को पकड़ के और कुएं के वहां ले गई और उस कुएं में उसको ढकेल दिया। अब दशा माता ने जैसे ही देखा कि राजकुमार को रानी ने कुएं में धकेल दिया तो उन्होंने राजकुमार को कुएं में बीच में ही रोक लिया। अब इधर चूंकि राजकुमार शाम हो गई खेलते खेलते बड़ी रा, छोटी रानी के वहां महल में नहीं पहुंचे तो सब दूर राजकुमार का हो हल्ला मच गया कि राजकुमार कहीं मिल नहीं रहे, मिल नहीं रहे, कहाँ गए। अब बड़ी रानी ने कुएं में धकेला था राजकुमार को तो वो तो बोली नहीं कुछ भी। अब दोपहर से शाम हो गई, राजकुमार नहीं मिले। राजा जी भी चिंता करने लगे, रात हो गई। दशा माता को भी चिंता हो रही कि राजकुमार को कैसे उनके माता पिता के पास पहुंचूं। ऐसे करते करते दो दिन निकल गए। राजकुमार की तलाश करने वाले जो कर्मचारी गए वो भी निराश हो गए। क्यों? क्योंकि सब सब दूर तो ढूंढ रहे पर महल में नहीं ढूंढ रहे, क्योंकि कोई भी ये थोड़ा ना सोच सकता कि महल में कोई राजकुमार को धक्का दे देगा। अब राजा और छोटी रानी तो पुत्र के शोक में खूब रोए और खूब खाना पीना सब छोड़ दिया उन्होंने। अब दशा माता को चिंता हुई तो उन्होंने भिखारिन का रूप धारण किया और राजकुमार को गोदी में लेके कपड़े में लपेट के और वो छोटी रानी के राज दरबार महल में पहुंची। वहां राजकुमार को उन्होंने एक वस्त्र में छिपा रखा था और वो भिक्षा मांगने आई।
तो सिपाही ने उनको धुतकार दिया और कह दिया कि या तो राजकुमार नहीं मिल रहे हैं, राजकुमार जी खो गए और तुमको भिक्षा की पड़ी हुई है, जाओ भागो यहाँ से, सारे लोग दुख और चिंता से परेशान हो रहे हैं और तुम भिक्षा मांगने आ गई। तो दशा माता बोली कि भाइयों, पुण्य का प्रभाव बहुत ही विचित्र होता है, क्या पता तुम मेरे को भिक्षा दो तो हो सके उस पुण्य फल से ही राजकुमार मिल जाए तुम लोगों को, तो मेरे को भिक्षा जरूर दो। अब ये कह के वो जैसे ही देरी पे पैर रखने लगी तो सिपाही उनको रोकने लगे कि नहीं अभी मत जाओ, तुम तो अभी हमारा दिमाग सही नहीं है, राजकुमार को ढूंढना है इस तरह से। तो दशा माता ने सोचा ऐसे तो ये जाने नहीं देंगे, तो उन्होंने क्या किया कि वो बच्चे को जिसको राजकुमार को उन्होंने गोद में ले रखा था उसका एक पाँव जरा सा उघाड़ दिया। तो सिपाहियों ने समझा कि इनके हाथ में तो कुंवर है, तो इसलिए उनने उसको अंदर जाने दिया। अब दशा माता कुंवर को लेके भीतर गई और जैसे ही वो आंगन में पहुंची, चौक में पहुंची, उन्होंने राजकुमार को चौक में छोड़ दिया और वापस निकलने लगी। परंतु रानी जी ने देख लिया दशा माता रूपी भिखारिन को कि ये राजकुमार को लेके आई और इसने छोड़ दिया, लिटा दिया ये राजकुमार को यहाँ। तो उसने कहा कि रुको रुको, तुम कौन हो और कैसे आई यहाँ अंदर? ती, और तुमने तीन दिन से मेरे हमारे बेटे को छिपा के रख रखा था, तुमने ऐसा क्यों किया? तुम्हारा क्या उद्देश्य था बेटे राजकुमार को छुपाने का? और इस तरह से वो प्रश्न पूछने लगी और बोले तुमको मेरे प्रश्नों के उत्तर दे के ही जाना पड़ेगा। तो दशा माता रुक गई वहीं के वहीं और उन्होंने बताया कि मैं तुम्हारे पुत्र की चोरी करने वाली नहीं हूँ, मैं तो और बल्कि तुम्हारे बेटे को लेके आई, मैं तो तुम्हारी आराध्य देवी चो दशा माता हूँ और तुमको सचेत करने आई हूँ कि बड़ी रानी तुमसे खूब ईर्ष्या रखती तुम्हारे पुत्र के कारण, तुम राजा जी तुमको और तुम्हारे पुत्र को मान सम्मान देते, तुम्हारे पास ही रहते, उनको पूछते भी नहीं है, तो वो तुम्हारे पुत्र के प्राण हरना चाहती थी, पर चूंकि तुम्हारे बेटे को तो मैंने ही दिया है तो मैंने हर बार उसकी जान बचाई। उसने सबसे पहले तुम्हारे बेटे के गले में काला सांप डाला तो जिसको मैंने भगाया, फिर उन्होंने विष के लड्डू बना के और राजकुमार को खिलाने लगी तो वो भी मैंने उसके हाथ से छीन लिए। फिर अभी उन्होंने राजकुमार को अपने आंगन के कुएं में धकेल दिया था तो मैंने उसको भी वहां पे भी बीच में ही रोक के और अब तुम्हारे पास भिखारिन के वेश धर के और इसको लेके आई हूँ। और वो राजकुमारी को राजकुमार देते, रानी जी को राजकुमार पधराती है और उनको साथ ही साथ सचेत भी करती है कि बड़ी रानी तुमको यानी तुम्हारे पुत्र को मारना चाहती तो ध्यान रखना, इस तरह से सुन कहती वो। तो ये सुन के छोटी रानी दशा माता के पैरों में गिर के क्षमा मांगने लगती है और खूब उनसे विनीत भाव से आराधना करती कि हे माँ, जैसे आपने मेरे पे कृपा की, दर्शन दिए, तो मैं चाहती हूँ आप सदैव महल में ही निवास करो और मेरे से जो भी सेवा पूजा होगी मैं हमेशा आपकी सेवा पूजा करूंगी। तो दशा माता बोलती कि मैं तो किसी के घर में नहीं रहती हूँ, हाँ जो श्रद्धापूर्वक मेरा ध्यान करता है, मेरी पूजा करता है, कथा सुनता है, मैं उसके हृदय में निवास करती हूँ और मैंने तुमको तो साक्षात दर्शन दिए। तो अब तुम एक काम करो कि सुहागिनों को बुला के उनको यथोविधि आदर सत्कार करके भोजन कराओ और नगर में ढिंडोरा पिटवा दो कि सभी लोग मेरा डोरा पहने और व्रत करे।
तो रानी जी और ये के के दशे माता तो अंतर्ध्यान हो जाती। अब रानी जी ने मा, दशे माता के कहे अनुसार सारे राज्य की सौभाग्यवती स्त्रियां सुहागन महिलाओं को निमंत्रण देके बुलवाया और उनके अच्छा उपटन लगवा के, उनको सिर से स्नान करवा के और उनको अच्छे अच्छे आभूषण पहना के उनका श्रृंगार कराया और फिर सबको भोजन करवा के और उनको विदा किया, दक्षिणा दे के, गहने वहने दे दुआ के दक्षिणा में अच्छे, और उनको विदा किया। और साथ ही साथ माता जी के कहे अनुसार ढिंडोरा पिटवा दिया राज्य में कि अब सब सुहागिन महिलाएं दशे माता का व्रत करेगी और उसका डोरा लेके और डोरा पहनेगी। अब हे दशे माता, जैसे छोटी रानी के टूटी वैसी सबके टूट जे। कहानी अधूरी हो तो पूरी कर जे, पूरी हो तो मान कर जे। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? यदि ये कहानी आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए। हिंदू धर्म, संस्कृति, तीज त्योहार, व्रत कथा, रीति रिवाज इत्यादि जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। जय श्री कृष्ण।